नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको अश्विन मास की चतुर्थी व्रत यानी कि गणेश संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा कहने जा रही हूँ। इस कथा को सुनने से परिवार में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। तो चलो कथा शुरू करते हैं। युधिष्ठिर ने भगवान से पूछा, हे कृष्ण जी, मैंने सुना है कि आश्विन कृष्ण चतुर्थी को संकटा चतुर्थी कहते हैं। हे जगदीश्वर, आप कृपा करके मुझसे विस्तार पूर्वक इस कथा का श्रवण कराइए। श्री कृष्ण जी ने उत्तर में कहा कि प्राचीन काल में यही प्रश्न पार्वती जी ने गणेश जी से किया था कि हे देव, आश्विन मास में किस प्रकार गणेश जी की पूजा की जाती है, इसे करने से क्या फल मिलता है? यह सुनकर गणेश जी ने कहा, हे माता, सिद्धि की कामना रखने वाले व्यक्ति को चाहिए कि आश्विन मास में कृष्ण पक्ष की चतुर्थी की पूजा पूर्वोक्त विधि से करें। श्री कृष्ण बाणासुर कथा, आश्विन मास की संकष्टी चतुर्थी को श्री कृष्ण तथा बाणासुर की इस कथा के अनुसार एक समय की बात है। बाणासुर की कन्या उषा ने सुषुप्तावस्था में अनिरुद्ध का स्वप्न देखा। अनिरुद्ध के विरह से वह इतनी अभिलाषी हो गई कि उसके चित्त को किसी भी प्रकार से शांति नहीं मिल रही थी। उसने अपनी सहेली चित्रलेखा से त्रिभुवन के संपूर्ण प्राणियों के चित्र बनवाए। जब चित्र में अनिरुद्ध को देखा तो कहा, मैंने इसी व्यक्ति को स्वप्न में देखा था, इसी के साथ मेरा पाणिग्रहण भी हुआ था। हे सखी, ये व्यक्ति जहां कहीं भी मिल सके ढूंढ लाओ, अन्यथा इसके वियोग में मैंने अपने प्राण छोड़ देच दूंगी। अपनी सखी की बात सुनकर चित्रलेखा अनेक स्थानों में खोज करती हुई द्वारकापुरी में आ पहुंची। चित्रलेखा राक्षसी माया जानती थी। उसने वहां अनिरुद्ध को पहचान कर उसने उसका अपहरण कर लिया और रात्रि में पलंग सहित अनिरुद्ध को उठाकर वह गोधूली वेला में बाणासुर की नगरी में प्रविष्ट हुई। इधर प्रद्युम्न को पुत्र शोक के कारण असाध्य रोग से ग्रसित होना पड़ा। अपने पुत्र प्रद्युम्न एवं पौत्र अनिरुद्ध की घटना से कृष्ण जी भी व्याकुल हो उठे। रुक्मिणी भी पौत्र के दुख से दुखी होकर बिलखने लगी और खिन्न मन से कृष्ण जी से कहने लगी, हे नाथ, हमारे प्रिय पौत्र का किसने हरण कर लिया? अथवा वह अपनी इच्छा से ही कहीं गया है? मैं आपके सामने शोकाकुल हो अपने प्राण छोड़ दूंगी। रुक्मिणी की ऐसी बात सुनकर श्री कृष्ण जी यादवों की सभा में उपस्थित हुए। वहां उन्होंने परम तेजस्वी लोमश ऋषि के दर्शन किए। उन्हें प्रणाम कर श्री कृष्ण ने सारी घटना कह सुनाई। श्री कृष्ण ने लोमश ऋषि से पूछा कि हे मुनिवर, हमारे पौत्र को कौन ले गया? वह कहीं स्वयं तो नहीं चला गया है? हमारे बुद्धिमान पौत्र का किसने अपहरण कर लिया? ये बात मैं नहीं जानता हूं। उसकी माता पुत्र वियोग के कारण बहुत दुखी हैं। कृष्ण जी की बात सुनकर लोमश मुनि ने कहा, हे कृष्ण, बाणासुर की कन्या उषा की सहेली चित्रलेखा ने आपके पौत्र का अपहरण किया है और उसे बाणासुर के महल में छिपा के रखा है। यह बात नारद जी ने बताई है। आप आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी संकटा का अनुष्ठान कीजिए। इस व्रत के करने से आपका पौत्र अवश्य ही आ जाएगा। ऐसा सुनकर मुनिवर वन में चले गए। श्री कृष्ण जी ने लोमश ऋषि के कथन अनुसार व्रत किया और इस व्रत के प्रभाव से उन्होंने अपने शत्रु बाणासुर को पराजित कर दिया। यद्यपि उस भीषण युद्ध में शिवजी ने भी बाणासुर की रक्षा की, फिर भी वह परास्त हो गया। भगवान कृष्ण ने कुपित होकर बाणासुर की सहस्त्र भुजाओं को काट डाला। ऐसी सफलता का कारण व्रत का प्रभाव ही था। श्री गणेश जी को प्रसन्न करने तथा संपूर्ण विघ्न को हरने के लिए इस व्रत के समान कोई दूसरा व्रत नहीं है। श्री कृष्ण ने कहा, हे राजा, संपूर्ण विपत्तियों के विनाश के लिए मनुष्य को इस व्रत को अवश्य ही करना चाहिए। इसके प्रभाव से आप शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे एवं राज्याधिकारी होंगे। इस व्रत की महिमा का वर्णन बड़े बड़े विद्वान भी नहीं कर सकते। हे कुंती पुत्र, मैंने इसका अनुभव स्वयं किया है। यह मैं आपसे सत्य कह रहा हूं। बोलो गणेश जी महाराज की जय। संकष्टी चतुर्थी के दिन व्रत और पूजा की जाती है। इस दिन व्रत कथा सुनना बहुत शुभ माना जाता है। संकष्टी चतुर्थी व्रत और पूजा की विधि इस प्रकार है। ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करें और साफ कपड़े पहनें। एक चौकी पर लाल या पीला कपड़ा बिछाकर उस पर गणेश जी की मूर्ति रखें। भगवान गणेश को गंगाजल से स्नान करवाएं। सिंदूर, चंदन का तिलक लगाएं। पीले फूलों की माला और पुष्प अर्पित करें। मोदक, बूंदी के लड्डू और मौसमी फल का भोग लगाएं। देसी घी का दीपक जलाएं। वैदिक मंत्रों का जाप करें। चंद्रमा के दर्शन करें और अर्घ्य दें। व्रत का पारण करें। व्रत के दौरान इन बातों का ध्यान रखें। पूजा में तुलसी पत्र का इस्तेमाल न करें। पूजा में हुई गलतियों के लिए क्षमा मांगें। तामसिक चीजों से परहेज करें। किसी के बारे में बुरा न बोलें। संकष्टी चतुर्थी व्रत का महत्व और नियम इस प्रकार हैं। संकष्टी चतुर्थी का व्रत करने से भगवान गणेश का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन व्रत रखने से जीवन में सुख, शांति और समृद्धि आती है। मान्यता है कि इस दिन व्रत रखने से जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। संकष्टी चतुर्थी को महास्कंद हर चतुर्थी भी कहा जाता है। इस दिन भगवान गणेश के पंचमुखी हेरंब रूप की पूजा की जाती है। संकष्टी चतुर्थी पर व्रत करने के लिए सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और सूर्य देव को जल में चावल डालकर अर्पित करें।
भगवान गणेश की पूजा करते समय पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुंह करें। भगवान गणेश को फूल, चावल, दूर्वा, फल, जनेऊ आदि अर्पित करें। पूजा के बाद व्रत कथा और आरती करनी चाहिए। चंद्रमा को अर्घ्य देते समय कहें कि हे देवी, तुम सब तिथियों में सर्वोत्तम हो, गणेश जी की प्रिय हो। ब्राह्मणों को भोजन कराकर गणेश जी से प्रार्थना करें। इस प्रकार हमारी संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा एवं पूजा विधि और महत्व के बारे में संपूर्ण जानकारी समाप्त हुई। दोस्तों, इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दे, जिससे वह भी संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा के बारे में जान सके।